जैसा कि अभी तक आपने देखा कि लघु व्यवसाय जो है उसको चलाने में, उसकी स्थापना करने में, उसके विकास करने में किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आइए अब हम इन समस्याओं को दूर करने वाले उपाय कौन-कौन से हैं, इन्हें जानने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि लघु उद्योगों के सुधार के उपाय, What are the suggestions for improvement of small scale industries. जो पहला सजेशन आप देख रहे हैं उसमें दिया हुआ है, वो कहता है सलाहकारी संस्थाओं का विस्तार। मतलब सलाहकारी संस्थाओं का विस्तार, ये जो कार्य करेंगी वो लघु व्यवसाय की स्थापना से लेकर के उसके विकास तक में उन्हें ये संस्थाएँ सलाह देने का कार्य करेंगी। इनमें इनकी सारी चीज़ें इंक्लूड होंगी, जैसे कि वित्त की व्यवस्था कहाँ से होगी, स्टार्टअप यानी जो लघु उद्योग, हम जिनकी लघु व्यवसाय की बात कर रहे हैं, अगर कुछ स्टार्ट करना है तो उस व्यवसाय का आइडिया क्या होगा या वो व्यवसाय किस कॉन्सेप्ट पे बेस होगा। क्योंकि कभी भी कुछ भी मार्केट में नया लाना है तो या बिजनेस करना है तो कुछ नया चाहिए, इनोवेटिव चाहिए, है ना, या डिफरेंट चाहिए। तो उसके लिए जितनी भी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, प्रॉपर आइडियाज़ से लेकर प्रॉपर फंड से लेकर सारी चीज़ें, ये संस्थाएँ जो सलाहकारी संस्थाओं की मैं बात कर रही हूँ, ये इनका कार्य हो कि ये सलाहकारी संस्थाएँ जो है लघु व्यवसाय को सलाह देती हैं। तो इन्हीं संस्थाओं का विस्तार जो है गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा है, इनका विकास किया जा रहा है, जो कि इन लघु व्यवसाय को आगे बढ़ाने में, उनकी स्थापना करने में, साथ ही साथ नए नए आइडियाज़ को जनरेट करने में और उसको इम्प्लीमेंट करने में, यानी उसको वास्तविक रूप प्रदान करने में मदद करती है। जो दूसरा बिंदु आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कहता है गुणवत्ता नियंत्रण, यस, क्वालिटी, है ना, क्वालिटी कंट्रोल। किसी भी व्यवसाय, चाहे वो लघु व्यवसाय हो, चाहे वो एक बहुत बड़ा उद्योगपति हो या किसी बहुत बड़े व्यवसाय की बात करें, किसी भी व्यवसाय में उसके वस्तु की क्वालिटी या उसके उत्पाद की क्वालिटी बहुत मैटर करती है, है ना। साथ ही साथ उस व्यवसाय में एक प्रमापीकरण भी होना चाहिए। ये जो प्रमापीकरण होना चाहिए वो उस व्यवसाय को चलाने से लेकर के उस व्यवसाय का जो आउटपुट है या उससे जो बनने वाला उत्पाद है या उससे मिलने वाली सर्विस है, वो भी एक प्रमापीकरण के तहत ही उसमें कार्य करना चाहिए। तो जब हम गुणवत्ता नियंत्रण की बात करते हैं तो सबसे पहले किसी भी व्यवसाय को शुरू करने से पहले उसके कुछ प्रमाप, है ना, निश्चित कर लेने चाहिए और उन्हीं प्रमाप को एक बेस मानकर उस पर आगे बढ़ना चाहिए और उस पर कार्य करना चाहिए।
अगला जो बिंदु आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है प्रशिक्षण। प्रशिक्षण सिंपल सी चीज़ है, ट्रेनिंग। कोई भी कॉन्सेप्ट पे अगर आप काम कर रहे हैं तो हर चीज़ जो है आपको सीखनी पड़ती है, उसकी ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, उसकी जानकारी होनी पड़ती है, है ना, नॉलेज गेन करना पड़ता है। तो इसके लिए सबसे बेटर ऑप्शन होता है प्रशिक्षण। तो अगर हम लघु व्यवसाय की बात कर रहे हैं तो लघु व्यवसाय में प्रोडक्ट की क्वालिटी, जब हम बात कर रहे हैं गुणवत्ता नियंत्रण की, प्रोडक्ट की क्वालिटी की, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि ट्रेनिंग यानी प्रशिक्षण होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो बिंदु आप देख रहे हैं, अगला बिंदु वो कहता है सहकारी समितियों का विकास। ये कॉरपोरेट जो सोसाइटीज़ हैं, जैसे कि आप पहले भी जान चुके हैं कि ये सोसाइटीज़ जो हैं वो पूंजी को निवेश करने में मदद करती है, फंड जो है अवेलेबल कराती है, साथ साथ रॉ मटेरियल यानी कच्चा माल अवेलेबल कराती है। अगर कुछ मशीनों की आवश्यकता है तो उसके खरीदी के लिए ये जो है फंड देती है, है ना। तो इन सारी सारी जो छोटी-छोटी समस्याएँ किसी भी लघु व्यवसाय के विकास में बाधा उत्पन्न करती हैं, उन सभी छोटी समस्याओं को दूर करने का काम कौन करता है? यही सहकारी समितियां भी करती हैं। तो ये चौथा एक उपाय था। पांचवें उपाय की ओर आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं पांचवा उपाय कहता है वृहत एवं लघु उद्योगों में समन्वय। मैंने जैसे कि आपको इस टॉपिक के या इस चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया था कि जो लघु व्यवसाय होता है किसी भी एक बड़े व्यवसाय का एक छोटा पोर्शन होता है और वो बड़ा व्यवसाय उसका जो होता है पेरेंट कहलाता है, या कह सकते हैं कि उसे हम पेरेंट ही कहते हैं कि उसे एक पेरेंट की तरह काम करता है। यहाँ लघु व्यवसाय का कार्य क्या होता है कि वो जो उत्पाद बना रहा है, ठीक है, वो अपने पेरेंट इंडस्ट्री को या पेरेंट बिजनेस को एज ए रॉ मटेरियल क्या करेगा, उसको अपना 50% से भी ज़्यादा जो उत्पाद है उसको वो अपने पेरेंट उद्योग को सप्लाई करेगा या देगा, जैसे कि मैंने आपसे पहले भी चर्चा की थी। तो इसके लिए क्या ज़रूरी है कि ये जो लघु व्यवसाय है या लघु उद्योग हैं उनका वृहद उद्योगों के साथ एक अच्छा संबंध और समन्वय दोनों होना चाहिए, तभी ये जो बिजनेस है वो इजीली आगे बढ़ सकता है। आगे अगला उपाय देखते हैं। अगला जो उपाय है वो कहता है उत्पादन तकनीक में सुधार। ठीक है, हम जैसे कि अभी तक देख रहे हैं कि जो हमारी लघु व्यवसाय की स्पेशली हम देख रहे हैं जो टेक्निक्स यूज़ होती हैं वो अभी तक ट्रेडिशनल टेक्निक्स पे वो काम करते आ रहे हैं, है ना, मतलब पुरानी जो तकनीकें चल रही थी उस पर। लेकिन अब जब समय के साथ बहुत सारी चीज़ चीज़ें जो हैं बदल रही हैं, तकनीकें बदल रही हैं, तो हमें उत्पादन तकनीकों में भी और उससे रिलेटेड कई तकनीकों में भी सुधार लाने की आवश्यकता है। ये आवश्यकता इसीलिए है क्योंकि मार्केट की ये डिमांड है।
अगर किसी भी व्यवसाय को आगे बढ़ना है तो उसे मार्केट के डिमांड के बेसिस पे ही काम करना पड़ेगा। तो उन्हें उन तकनीकों को बहुत ज़्यादा तौर पर नहीं सही, लेकिन कुछ तौर पर तो अपनाना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे जो मुद्दा है, जो उपाय कहता है कि उत्पादन तकनीक में सुधार, तो हाँ, जो अगर किसी लघु व्यवसाय को अपने व्यवसाय की स्थिति में सुधार करना है या उसे और ग्रूम होना है या बढ़ना है, डेवलप होना है, तो उसके लिए उन्हें अपने उत्पादन तकनीक में भी सुधार करना पड़ेगा। अगला उपाय कहलाता है कि अनुशासन कार्यक्रम का विस्तार। अब देखिए बच्चों, अनुशासन कहीं भी किसी भी कार्य में अनुशासन का होना बहुत ज़रूरी है। बिना डिसिप्लिन यानी अनुशासन के किसी भी कार्य को पूरा नहीं किया जाता। अब अनुशासन लघु व्यवसाय में कहाँ आता है? अनुशासन की बात आती है कि आप कच्चा माल कहाँ से खरीद रहे हैं, वो कच्चे माल को आप सही समय पे प्राप्त कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। दूसरी चीज़, जो आप आउटपुट यानी अंतिम उत्पाद बना रहे हैं, उस अंतिम उत्पाद की क्वालिटी पे आप ध्यान दे रहे हैं कि नहीं, और उस अंतिम उत्पाद को अपने कस्टमर तक सही समय पर पहुंचा रहे हैं कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो बिज़नेस के एक डिसिप्लिन में आती हैं वो पूरी करने भी ज़रूरी है। फिर बात आती है वित्तीय सुविधाओं का विस्तार। वित्तीय सुविधाओं का विस्तार किस तरीके से हो सकता है? अलग-अलग गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं जो कि फ़ंड प्रोवाइड करती हैं, उनको पालन करते हुए या डिफरेंट बैंक्स से लोन लेकर के जो कि कम ब्याज दर पर लोन प्रोवाइड करती हैं, उनसे ये वित्तीय सुविधाएँ प्राप्त की जा सकती हैं। जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताया था कि ये थोड़ी सी लेंदी प्रोसेस होती है, इसमें थोड़ा सा पेपर वर्क होता है, जिस वजह से जो व्यवसायी हैं वो क्या करते हैं, बैंक से लोन न लेकर के वो क्या कर लेते हैं, किसी दूसरे उद्योगपति से लोन ले लेते हैं, जिससे उनको थोड़ा ब्याज दर ज़्यादा देना पड़ता है। लेकिन ये थोड़ा-थोड़ा ही होता है, वो उनके लिए काफ़ी बड़ा हो जाता है। इसलिए इन वित्तीय सुविधाओं का उपयोग करना चाहिए। और साथ ही साथ जैसे मैंने आपको बताया जो सहकारी समितियां हैं, ऐसे ही कुछ और बहुत सारे एन जी ओज़ और समितियां हैं जो कि मदद करती हैं इस तरह के लघु व्यवसाय को आगे, आगे बढ़ाने में। अगला जो उपाय हम देखते हैं वो है प्रदर्शनियों का विस्तार। अब बच्चों देखो, आपने कई बार दे, देखा होगा कि हैंडीक्राफ्ट मेला लगता है, है ना, आप उस समय जा उसमें जाते हैं, वहाँ पे ये जो प्रदर्शनियाँ हैं वो बहुत ही जो है कम आजकल दिखने में आती हैं। तो इन प्रदर्शनियों का विस्तार करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये देखिए, एक तो ये चीज़ है कि आपको अपने कल्चर के बारे में पता चले, क्योंकि ये जो लघु व्यवसाय होते हैं बहुत सारा बहुत सी चीज़ें इसमें कल्चर बेस्ड होती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बनारस की साड़ी मैंने बताई, उसके बाद मैंने बताया कि जो बांस की टोकरियाँ बनाई जाती हैं वो कितनी खूबसूरत बनाई जाती हैं। इसके अलावा बांस के फर्नीचर बहुत खूबसूरत बनाए जाते हैं। फिर बस्तर आर्ट मैंने बताया, और भी ऐसे हमारे देश में बहुत ही खूबसूरत संस्कृति और कल्चर है और ऐसी कई चीज़ें हैं जिन्हें लघु व्यवसाय के रूप में परिवर्तित किया गया है, तो उनका प्रदर्शन करना बहुत ज़रूरी है। तो इनके लिए प्रदर्शनियों का विस्तार होना भी बहुत ज़रूरी है। अगला बिंदु है विशेष अधिनियम बनाए जाएं। बिल्कुल, जब भी लघु व्यवसाय को ग्रो करने की बात कर, आती है, उसके विकास की बात आती है, तो जो भारत सरकार है वो हमेशा ऐसा चाहती है कि कुछ ऐसे नियम कानून बनाए जाएं जिससे कि ये लघु व्यवसाय ग्रो करें, क्योंकि ये जो होते हैं वो इंटरनल फाइनेंशियल सपोर्ट करते हैं, ठीक है, आंतरिक रूप से अर्थव्यवस्था की मदद करते हैं और इनकी जो पकड़ होती है वो देश के अंदर ही होती है, इनकी जड़ें भी देश के अंदर होती हैं। किसी भी बाहरी शक्ति का उन पर किसी भी प्रकार का असर नहीं होता। तो हम कह सकते हैं कि ये जो लघु व्यवसाय हैं वो कहीं ना कहीं देश को आंतरिक रूप से सपोर्ट करती हैं, उसकी अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने में। तो इसके लिए ऐसे कई नियम कानून या अधिनियम बनाए जाने चाहिए जिससे कि लघु व्यवसाय और अच्छे से विकास और विस्तार कर सके। अंतिम उपाय कहता है कि बिक्री सुविधाएं, किस तरह की बिक्री सुविधाएं होनी चाहिए, इन्हें इस तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए या इनके लिए कुछ मार्केटिंग एजेंडास आने चाहिए, साथ ही साथ ऐसे कुछ चीज़ें सामने आनी चाहिए जिससे कि ये लोगों तक आसानी से पहुंच सके और लोग भी इन्हें उत्सुकता से ख़रीदें और इनका उपयोग करें। तो इस तरीके से हमने लघु उद्योगों में सुधार के कुछ उपाय को जाना है। आइए अब हम देखते हैं कि जो ग्रामीण पिछड़े पहाड़ी क्षेत्रों में उद्योग के वित्तीय सहायता। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो हमारा देश है वो कृषि पर बेस्ड है, है ना। तब यहाँ पर जो जनसंख्या है वो अंठावन प्रतिशत या साठ प्रतिशत से के लगभग भी पूरी तरह कृषि पर निर्भर करती है। इस स्थिति में क्या होता है कि जो भार है वो कृषि पर ही पड़ता है। तो जब हम ग्रामीण पिछड़े और पहाड़ी क्षेत्रों की बात कर रहे हैं, वहाँ पर उद्योगों को वित्तीय सहायता देने की बात कर रहे हैं, तो वहाँ सबसे पहले हमें जानना ज़रूरी है कि उद्योग जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो जो उद्योग होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला उद्योग आप देख रहे हैं कृषि पर आधारित, जिसे हम एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री कहते हैं। एग्रो मतलब एग्रीकल्चर, ये पूरी तरीके से कृषि पर आधारित होते हैं ये उद्योग, ठीक है। दूसरे जो उद्योग होते हैं कुटीर उद्योग, इन्हें एक चार दीवारी के अंदर या घर पर इन तरह के इंडस्ट्रीज़, सॉरी, इस तरीके के इंडस्ट्रीज़ को चलाया जा सकता है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं कॉटेज इंडस्ट्री। अब यहाँ पे किस तरीके काम होता है? दस्तकारी करना, साबुन बनाना, है ना, और मधुमक्खियाँ पालन। अब आप सोचेंगे कि मधुमक्खियों को किस तरीके से घर में पाला जा सकता है। बिल्कुल ये एक कॉटेज इंडस्ट्री का ही काम है। यहाँ पे कुछ इस तरीके से जालियाँ बनाई जाती हैं और उनको सेफली सेफली उनको इस तरीके से रखा जाता है। साथ ही साथ वहाँ मधुमक्खियों को पाला जाता है और वहाँ से वो पूरी प्रोसेस को वो इम्प्लीमेंट किया जाता है, पूरी प्रोसेस वहाँ से कार्य करती है, जिससे कि वहाँ मधुमक्खियाँ पाली जाती हैं और शहद का निर्माण किया जाता है। तो इस तरह से कुटीर उद्योगों के कुछ उदाहरण आपने देखे। अगला और अंतिम जो एक प्रकार का उद्योग आप देख रहे हैं वो है खादी एवं ग्रामीण उद्योग। खादी आप बहुत अच्छे से इस नाम से जानकार हैं और खादी जो है एक कपड़ा है और यहाँ पर जो खादी कपड़ा बनाना, साथ ही साथ मसाले बनाना, उसके अलावा बढ़ई का काम करना, मिट्टी के बर्तन बनाना, ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं। इसमें आप मोमबत्ती बनाना, माचिस की डिब्बी बनाना, ये सारी चीज़ों को भी आप इन्वॉल्व कर सकते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो खादी एवं ग्रामीण उद्योग के अंतर्गत आती हैं। तो ये तो हो गया कि उद्योग कितने प्रकार के होते हैं, किसमें, ग्रामीण, पिछड़े, पहाड़ी क्षेत्रों में। अब हम बात करते हैं कि ग्रामीण, पिछड़े व पहाड़ी क्षेत्रों में स्थापित उद्योगों को प्रदान की जाने वाली विशेष न्यूनतम जो फाइनेंशियल हम एक्टिविटीज़ किस तरह से या फाइनेंशियल जो हेल्प है हम किस तरीके से प्रोवाइड कर सकते हैं, हम इस टॉपिक में ये जानेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बैंक्स की बात करेंगे, जैसे वाणिज्यिक बैंक यानी कमर्शियल बैंक। ये बैंक क्या होते हैं, जो ग्रामीण पहाड़ी पिछड़े क्षेत्र हैं वहाँ पर इन बैंकों की कई शाखाओं को खोला गया है। ये बैंक क्या करते हैं, उन क्षेत्रों में क्या करते हैं, लोन प्रोवाइड करते हैं। किस लिए लोन प्रोवाइड करते हैं? कृषि करने के लिए लोन प्रोवाइड करते हैं। अगर कोई लघु व्यवसाय स्टार्ट करना चाहता है तो उसके लिए लोन प्रोवाइड करते हैं। साथ ही साथ ऐसे अन्य कई कार्य होते हैं जिससे कि उन क्षेत्रों का विकास हो सके, तो ये वहाँ पे उनको लोन प्रोवाइड करते हैं और जिनकी ब्याज दरें भी काफ़ी कम होती हैं। फिर एक और बिंदु आता है, वो कहता है कि भूमि विकास बैंक, लैंड डेवलपमेंट बैंक, यहाँ पे कृषि से रिलेटेड जितने भी कार्य हैं उनके लिए विशेषकर जो है लोन प्रोवाइड किया जाता है। साथ ही साथ मशीनों को ख़रीदने के लिए या फसल को उगाने के लिए अगर खाद को ख़रीदना है या बीज ख़रीदना है, इन सारी चीज़ों के लिए ये जो बैंक है बहुत कम ब्याज दर पर कृषकों को लोन प्रोवाइड करती है, है ना। फिर इसी भूमि जो हम विकास बैंक की बात कर रहे हैं उसके अंतर्गत इसे दो भागों में बांटा गया है। इसमें जो है एक राज्य सरकारी कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक आता है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं state cooperative agriculture and rural development bank, है ना। ये जैसे कि नाम से स्पष्ट है, ये राजकीय तौर पर कार्य करते हैं। और जो दूसरा इसका भाग आप देख रहे हैं वो है प्राथमिक सरकारी कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, जिसे हम आ, क्या कहते हैं, primary cooperative agriculture and rural development bank, इसे शॉर्ट में हम कह सकते हैं P C A R D B, ठीक है। तो इन दोनों का काम सेम होता है। ये जो है भूमि विकास बैंक के अंतर्गत आती हैं। तो पहली जो बैंक है वो स्टेट लेवल पे काम करती है और जो दूसरी बैंक है प्राथमिक बैंक, वो जो है विशेषतः क्षेत्रीय लेवल पे या ज़िले के लेवल पे काम करती हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं जो हमारा अगला पॉइंट है वो कहता है, या अगली बैंकिंग सुविधा है वो है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, जिसे हम रीजनल रूरल बैंक कहते हैं। ये जो थी उन्नीस सौ छियानवे तक एक सौ छियानवे हुआ करती थी, है ना। लेकिन अब जो है इनकी 436 जिलों में चौदह चार सौ बीस शाखाएं खोली गई हैं। इनका कार्य भी यही है कि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों की कृषि के साथ साथ लघु व्यवसाय में या अन्य किसी व्यवसाय को करने में उनकी मदद की जाए। आइए और भी हम कई बैंकों के बारे में जानकारी लेते हैं और सिडबी के साथ साथ डीआईसी और एनआईएससी के बारे में जानकारी लेते हैं और उनके फंक्शंस यानी कार्यों को जानते हैं। तो आइए अब हम बात करते हैं नाबार्ड यानी the National Bank for Agriculture and Rural Development Bank, जिसे हम हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। इसकी जो स्थापना हुई थी वो 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुई थी और इसके जो कुछ कार्य हैं आइए हम उनकी जानकारी लेते हैं कि क्या कार्य करती हैं। सबसे पहले कार्य करती हैं कृषि साख की पुनर्वृत्ति करना, मतलब रीफाइनेंसिंग का काम करना। ये क्या होता है, यहाँ पर जो होता है इस बैंक का प्रथम कार्य जो है राज्य सहकारी बैंकों और भूमि विकास बैंकों, साथ ही साथ क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों तथा अन्य वित्तीय संस्थाओं द्वारा कृषि, लघु तथा कुटीर उद्योगों, हस्तकला तथा ग्रामीण विकास आदि के लिए दिए गए ऋणों का पुनरावृत्ति करना होता है, मतलब फिर से उनको रीफाइनेंस करना होता है दोबारा से, ठीक है। नेक्स्ट जो होता है इसका कार्य होता है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का निरीक्षण। यहाँ पर जो होता है इनका काम पुनरावृत्ति के साथ साथ विकास का भी होता है। फिर विदेशी सहायता कि इन बैंकों को किन लोगों से और सहायता मिल सकती है, कहाँ से और फंड्स मिल सकते हैं, ये चीज़ें, ये ऐसी बैंक होती हैं जो विदेशी सहायता प्रदान करती हैं। बात आती है अगले बैंक इसके कार्य की, संस्थागत ग्रामीण बैंक, इसमें ये बैंक स्वीकृत संस्थाओं का साख प्रदान करती हैं। वे संस्थाएँ जो स्वीकृति प्राप्त हैं गवर्नमेंट से, वो क्या कर सकती हैं, फंड दे सकती हैं और जो है लघु व्यवसाय की मदद कर सकती हैं किसी भी तरीके से। अंतिम जो इसका कार्य होता है वो है उत्पादन साख। बैंक जो होते हैं ये इस प्रकार के बैंक जो प्राकृतिक आपदाओं और साथ ही साथ सैनिक गतिविधियों, युद्ध आदि आपातकालीन स्थितियों में उत्पादन साख के लिए सस्ते ऋण प्रदान करते हैं। तो कुछ बच्चों ये फंक्शंस थे जो कि या कार्य थे जो कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक के कार्य थे।
राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम limited, the National Small Industries Corporation Limited, जिसे हम शॉर्ट में एनएसआईसी कहते हैं। इसकी जो स्थापना हुई है बच्चों सन 1955 में केंद्रीय सरकार के एक उपक्रम के रूप में हुई है। ऐसे देखा गया कि उद्यमियों के पास मशीनरी एवं यंत्र खरीदने के लिए पर्याप्त पूंजी का अभाव था, तो पूंजी की कमी कारण ही अनेक नए उद्यमी उद्यमी अवसरों का लाभ उठाने से वंचित रह जाते थे। उद्यमियों की इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए एनएसआईसी की स्थापना की गई। एनआईसी का जो मुख्य कार्यालय है वो दिल्ली में है और इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय नई दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई में है। इसके अतिरिक्त पूरे देश में विभिन्न महत्वपूर्ण शहरों में 11 ब्रांच कार्यालय भी फैले हुए हैं। एनएसआईसी लघु स्तरीय उद्योगों को अनेक सेवाएँ प्रदान करती है। आइए अब हम देखते हैं कि एनएसआईसी के कार्य क्या क्या हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला काम है किराया क्रय पद्धति पर भारतीय व विदेशी मशीनरी उपलब्ध करना। दूसरा, पट्टे पर विभिन्न यंत्र उपलब्ध करवाना, पट्टे मतलब रेंट पर। तीसरा है दुर्लभ कच्चा माल उपलब्ध करवाना, वो भी इनका काम होता है कि कम दामों पर वो उपलब्ध करवा सकें। फिर है एसएसआईएस के उत्पादों के विपणन में मदद करना। मार्केटिंग बहुत ज़रूरी है क्योंकि मार्केटिंग यानी विपणन के बिना कोई भी प्रोडक्ट जो है वो मार्केट में अपनी सेल को बढ़ा नहीं सकता, इसीलिए ये इसके विपणन में भी मदद करती है। फिर है एसएसआईएस के उत्पादों के निर्यात में मदद करना। कस्टमर तक जो है वो प्रोडक्ट का या उत्पाद का पहुंचना बहुत ज़रूरी है, वो चाहे देश के बाहर ही क्यों ना हो। तो ये निर्यात की बात यहाँ से आती है कि निर्यात में मदद करते हैं। और एसएसआईएस के श्रमिकों को विभिन्न क्षेत्रों में प्रशिक्षण प्रदान करना, ट्रेनिंग की बात करते हैं। और नवीनतम तकनीकी प्राप्त करने में मदद करना, जितनी भी नई नई टेक्नोलॉजीज मार्केट में आ रही हैं उनको किस तरीके से आसानी से हम उपयोग में ला सकते हैं लघु व्यवसाय में और लघु व्यवसायियों को वो किस तरीके से उपलब्ध करा सकते हैं जिससे उनको उससे मदद मिले या उनसे हेल्प मिले, ये इनका कार्य होता है। और औद्योगिक बस्तियों की स्थापना करना, साथ ही साथ सलाहकार सेवाएँ प्रदान करना, जो कि जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, ये सलाहकार सेवाएँ क्या रहती हैं कि ये किसी भी उद्योग की स्थापना से लेकर उसके विकास तक में सारी चीज़ों में उनकी मदद करती हैं कि जो पहली पूंजी या कैपिटल लगाना है वो कहाँ से अरेंज होगा, कहाँ कहाँ से फंड को अरेंज किया जा सकता है, साथ ही साथ रॉ मटेरियल रिलेटेड कहाँ से लिया जाएगा, उस लघु व्यवसाय की मार्केटिंग कैसे होगी, उसके प्रोडक्ट को किस तरीके से मार्केट में लाया जाएगा, कैसे कस्टमर्स तक पहुँचाया जाएगा, ये सारी चीज़ें जो सलाहकारी सेवाएँ हैं उनको प्रदान करना ही इसका कार्य होता है। और अंतिम जो इसका फंक्शन है वो है उपयुक्त दरों पर कच्चा माल उपलब्ध कराना, है ना, कम से कम दर पर रॉ मटेरियल, कच्चा माल उपलब्ध कराना, जिससे कि लघु व्यवसायियों को इसका फायदा मिल सके। आगे हम देखते हैं डीआईसी यानी जिला उद्योग केंद्र, डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रीज सेंटर। जो जिला उद्योग केंद्र अवधारणा सन 1977 में आई, जबकि तेईस बारह उन्नीस सौ सतहत्तर को नई औद्योगिक नीति की घोषणा हुई। इसके अंतर्गत लघु, अति लघु, कुटीर तथा ग्रामीण उद्योगों के विशेष क्षेत्रों में विकास का जोर दिया गया। जिला उद्योग केंद्र की स्थापना का मुख्य उद्देश्य तो जो था वो था कि सभी आवश्यक सुविधाओं को एक ही स्थान पर उपलब्ध कराना। एक राज्य में स्थापित किए जाने वाले जिला उद्योग केंद्रों के लिए वित्त व्यवस्था संबंधित राज्य व केंद्रीय सरकारों द्वारा बराबर मात्रा में की जाती है। उद्योगों की भूमि, कार्यक्षेत्र, कच्चा माल आदि आवंटित करने के लिए जिला उद्योग केंद्र, उद्योग निदेशालय, डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज की देख रेख में काम करते हैं। प्रत्येक जिला उद्योग केंद्र का एक मुख्य प्रबंधक, जनरल मैनेजर होता है, जिसकी सहायता के लिए चार कार्यात्मक प्रबंधक यानी फंक्शनल मैनेजर और तीन प्रोजेक्ट मैनेजर नियुक्त किए जाते हैं। आइए इस जानकारी के बाद हम देखते हैं कि जिला उद्योग केंद्र के कार्य क्या है। What are the functions of DIC. तो अगर हम देखें तो पहला कार्य हमको पता चलता है कि जिले में औद्योगिकरण के मुख्य बिंदु के रूप में काम करना। दूसरा, लघु स्तरीय औद्योगिक इकाइयों की स्थापना के लिए प्रोजेक्ट व उद्यमियों की पहचान करना। तीसरा, लघु स्तरीय औद्योगिक इकाइयों को स्थायी पंजीकरण प्रमाण पत्र जो है जारी करना। चौथा, लघु स्तरीय औद्योगिक इकाइयों को ऋण, कार्यशेड व कच्चा माल उपलब्ध कराना। पांचवा, औद्योगिक नीति के प्रावधानों के अनुसार लघु स्तरीय औद्योगिक इकाइयों को विभिन्न प्रोत्साहन प्रदान करना।
फिर लघु स्तरीय औद्योगिक इकाइयों को विपणन सहायता उपलब्ध कराना। इसके बाद जो अगला बिंदु है वो कहता है ज़िले के उद्यमियों तथा मुख्य बैंक में संबंध स्थापित करना। शिक्षित बेरोजगारों के लिए सरकारी सहायता प्राप्त स्कीमों को लागू करना और बिजली बोर्ड, जल आपूर्ति बोर्ड आदि से लाइसेंस देने में उद्यमियों की मदद करना। मशीनरी व कच्चा माल आयात के लिए उद्यमियों की सहायता प्रदान करना। तो ये जो कुछ कार्य थे जो जिला उद्योग केंद्र के कार्य थे। तो बच्चों, इस तरीके से जो हमारा लघु व्यवसाय है, आपको मिले सिलेबस के अनुसार ये टॉपिक यहीं ख़त्म होता है। आशा है आपको कि जो हमारा चैप्टर है वो अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। और इसके जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। जो दो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं वो है पहला एनएसआईसी और दूसरा डीआईसी। साथ ही अगर हम बात करें तो इसके अगले दो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन में आपको मिलेगा कि लघु उद्योगों की समस्याएँ क्या है और उसके सुधार के उपाय क्या हैं और ग्रामीण भारत में छोटे व्यवसाय की भूमिका क्या है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो अक्सर पूछा जाता है। अगर हम लघु उद्योगों की भूमिका या महत्व की बात करें तो ये आपको ये क्वेश्चंस भी कई बार आपके प्रश्न पत्र में पूछे गए हैं। तो आशा है आपको ये जो लघु व्यवसाय का कॉन्सेप्ट है बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और क्लियर हुआ होगा।